श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज 6 दिसंबर, साथ ही पौष माह का महीना चल रहा है और आज जो है दोस्तों पौष माह की पूर्णिमा पड़ रही है। जी हाँ दोस्तों, जिसे हम शुक्रवारी पूर्णिमा भी कह सकते हैं। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार इस शुक्रवारी पूर्णिमा का एक विशेष ही महत्व माना जाता है। इसी के साथ ही ये भी मान्यता है कि इस पौष पूर्णिमा पर, यानी कि इस पूर्णिमा पर अगर आप लोग किसी भी प्रकार का उपाय करते हैं, किसी भी प्रकार का कार्य करते हैं, किसी प्रकार की पूजा आराधना करते हैं तो उसका विशेष फल मिलता है और विशेष रूप से आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। इसी के साथ ही दोस्तों, आज हम आप सभी दर्शकों को एक ऐसा ही उपाय बताने जा रहे हैं और इस उपाय को करने से छप्पर फाड़कर आपके घर में धन आएगा, आपके घर की जो भी गरीबी, निर्धनता, दुर्भाग्य है वह समाप्त होगा। माता लक्ष्मी आपके घर में विराजमान होगी और आपके घर में धन संबंधित जो भी समस्या आ रही हैं सभी समाप्त होंगी, सभी दूर होंगी। तो दोस्तों, किस प्रकार से, किस तरह से इस छोटे से अचूक उपाय को करना है, संपूर्ण जानकारी आप सभी दर्शकों को इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिख दे। दोस्तों, अगर देखा जाए तो ये जो पौष पूर्णिमा होती है इसका शास्त्रों के अनुसार एक विशेष महत्व होता है। जी हाँ दोस्तों, इस पौष पूर्णिमा पर कुछ विशेष उपाय करने से भगवान सत्यनारायण यानी कि भगवान विष्णु और उन्हीं के साथ ही माता लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही दोस्तों, आज की शाम आप लोगों को ज़्यादा कुछ नहीं करना है, मात्र एक आटे का दीपक बनाना है और एक आटे का दीपक बनाने के बाद में आप लोगों को मात्र उस दीपक में चार बात आपको लंबी लगानी है, यानी कि चौमुखी दीपक बनाना है और उसमें आप लोगों को तेल डाल देना है तिल का, और आपको उस दीपक को अपने घर की दक्षिण दिशा की ओर रख देना है। रात के समय इस कार्य को करें, आज पूर्णिमा की रात्रि में करें, विशेष फल की प्राप्ति होगी। एक बार करके देखिएगा, आपके घर की निर्धनता, दुर्भाग्य सब दूर होगा। मात्र विश्वास कर आपको इस उपाय को करना है और आप अगर विश्वास करके किसी भी उपाय को करते हैं तो उसमें सफलता अवश्य प्राप्त होती है। तो इस उपाय को भी उसी रूप से करें। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें।